परवाहन के साथ उत्रे लोगों के पास जरूरी कागज़ाद भी होने चाहिए और यसे लेकर प्रशास इक माकमा दोरा लगता जागरूटा भियान चलाया जा रहा है गरवा जिले में परिवन विभागने पहली बार कैंप की शरवात की जिसमें वाहन चालकों का लाइसेंस पनाया जा रहा है लोग गाड़ी चलाते रहे जहां एक तरफ दुरखटना होती रही तो दूसरी ओर परियाप्त कागज़ाद नहीं होने की वज़ा से वो जाच के जद में भी आकर अपनी गाड़ी के मूल्य से कहीं ज्यादा चालान भी भरते रहे यह सिलसला आज सालों से अनवरत जारी है क्योंकि विभागी कारियाले में कागज़ाद बनाने के लिए पहुचने वाले लोगों को महीनों परिशान होना पड़ता था कुछ के पूरे होते थे तो कुछ के अधूरे रहते थे लेगन अब जिले के लोगों को हलकान नहीं होना पड़ेगा क्योंकि उनकी परिशानी को शित्दत के साथ महसूस करते हुए परिभाहन विभाग द्वारा वाहन चालों को लाइसेंस देने का कैम्प शुरू किया ग लाइसेंस के लिए और यहां पर आने पर आपका अनुमंडल में कि आपके नाम से गाडी नहीं है तो फंगना के नाम से गाडी नहीं से इसे माले यहां पांच की जगह पर 15 देना पड़ता है इस से हम लोग बहुत संद्खूस हैं कि यहां पर कैंप लागा हुए है लेकिन भीन भार बहुत ज्यादा है वी रुजगार और इस सब के जो इधर उधर चेकिंग में गाड़ियां वहन पक्राती है और हम लोग फाइन करते हैं तो हम लोगों को विभाग से पर आपता कि ज्यादा ज्यादा लाभूगों का लाइसेंस निर करते हैं उसी संदर में आज पर उटारी में हम लोगों ने कैम्प किया यहां आके मैंने देखा कि बहुत ज्यादा लाभूक सबाइव में अपने जो इनके पास लाइसेंस नहीं है आज हम लोग उनका ब्लड टेस्ट और नेतर जांस का सिवर भी यहां लगा हुआ है उन लोगों ने आज का स्लोट भी सराहना जरूर हो रही है लेकिन साथ में यह कहना तो बनता है कि ऐसे शिवीर अनवरत चलाए मान रहे ताकि फिर से लोग लाइसेंस और अन्य जरूरी कागजात के बिना कोई परिशानियों से ना गुजरे न्यूज 11 भारत के लिए गढवा से आशुतोश रंजन की रिपो अन्य रिपोट